हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। Recruitment आ रही है मिधानी की तरफ से, मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको और आपके परिवार को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप और आपका परिवार इस पूरे साल में स्वस्थ रहे, ठीक रहे और जो जो आप विश कर रहे हैं वो सारा कुछ आपको मिले, ऐसी मेरी जो है वो दिली कामना है। ये पूरा साल आपके लिए खुशियों से भरा रहे। Recruitment की दोस्तों बात करें, Mishra Dhatu Nigam limited, government of India enterprise mini Ratna company, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट का नाम है Management Trainee, असिस्टेंट मैनेजर और मैनेजर। तीनों ही Recruitment जो है वो अलग अलग हैं। Management Trainee के लिए फ्रेशर एलिजिबल हैं और अगर बात करें असिस्टेंट मैनेजर के लिए दो साल का एक्सपीरियंस और मैनेजर के लिए सात साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। डिटेल में हम लोग इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करने वाले हैं, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसीज की, तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग वैकेंसी है। Management Trainee मेट्रोलॉजी के लिए बाईस है, मैकेनिकल के लिए पंद्रह है, इलेक्ट्रिकल के लिए छः है, बाकी यहाँ पे केमिकल के लिए एक है, चार जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव एचआर के लिए है, तीन वैकेंसी सिविल वालों के लिए है, सेफ्टी के लिए एक है, असिस्टेंट मैनेजर के लिए यहाँ पे तीन है, एक है, अलग अलग पोजीशन से। टोटल वैकेंसी सिक्सटी वन है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पे आप सीटीसी देख सकते हैं, नाइन लाख तक जो है आपका सीटीसी रह सकता है। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो तीस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है Management Trainee और असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट के लिए। बाकी अगर आप मैनेजर की पोस्ट की बात करें तो मैनेजर के लिए यहाँ पे चालीस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, और लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि यहाँ पे एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा सात साल तक का मांगा गया है। तो हम लोग मेन जो बात करेंगे वो Management Trainee की पोस्ट के लिए ही बात करेंगे। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, तो बी बी टेक सिक्सटी परसेंट के साथ आपने कर रखी है मेटलर्जी में, मटेरियल साइंस में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल में है, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में है, तो मैकेनिकल वालों के लिए आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट के साथ बी बी टेक अगर आपने electrical instrumentation, electrical and electronics और इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखी है, इलेक्ट्रिकल के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा केमिकल में कर रखी, केमिकल इंजीनियरिंग कर रखी है, सिक्सटी परसेंट के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। Management Trainee एडमिन एचआर के लिए डिग्री कर रखी है इंजीनियरिंग की, इसके अलावा जो है वो दो साल की पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कर रखी है आपने, एमए कर रखा है इंडस्ट्री रिलेशन में या पर्सनल मैनेजमेंट में, एमएसडब्ल्यू कर रखा है यानी कि मास्टर ऑफ सोशल वर्क कर रखा है इंडस्ट्री रिलेशन में, इसके अलावा पर्सनल मैनेजमेंट में या एमबीए कर रखा है ह्यूमन रिसोर्स में, एचआर में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। Management Trainee सिविल के लिए भी सिक्सटी परसेंट में अगर आपने कर रखी है बी बी टेक सिविल में, आप अप्लाई कर सकते हैं। इंडस्ट्रियल सेफ्टी में कर रखी है तो सेफ्टी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं।
सिक्सटी परसेंट के साथ। तो ये Management Trainee का क्राइटेरिया था। अब बात करते हैं असिस्टेंट मैनेजर की, जिसमें कि आपका दो साल का एक्सपीरियंस जो है वो मिनिमम रिक्वायर्ड है। अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट बी बी टेक के साथ एम बी ए कर रखी है मटेरियल मैनेजमेंट में, पीजी डिप्लोमा कर रखा है मटेरियल मैनेजमेंट में, आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी डिग्री है लॉ में तो ज़्यादा प्रेफर करा जाएगा। मटेरियल मैनेजमेंट असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन में भी जो है वो public relation, journalism, mass communication वाले अप्लाई कर सकते हैं फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ। इसके अलावा मेडिकल की है जिसमें एम बी बी एस वाले अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साथ में दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसके अलावा मैनेजर के लिए तो सात साल तक का एक्सपीरियंस है, वो आपके आप खुद चेक कर लीजिएगा। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे और वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जनरल इंस्ट्रक्शंस की बात करें तो यहाँ पे उन्होंने साफ-साफ दो चार चीज़ें लिखी हुई हैं कि मैनेजमेंट के पास राइट है, वो वैकेंसीज को बढ़ा सकती है, कम कर सकती है, उनके अपने हाथ में है। पंद्रह एक लास्ट डेट रखी गई है, पंद्रह एक दो हज़ार बाईस तक जो है आपका क्राइटेरिया तो कंप्लीट होना ही चाहिए और यही लास्ट डेट रखी गई है। पंद्रह एक तक आपकी एप्लीकेशन ऑनलाइन मोड से सबमिट हो जानी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है, सिलेक्शन का क्राइटेरिया है, उसको भी चेंज करा जा सकता है बिना किसी नोटिस के, तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की डिटेल में तो Management Trainee के लिए रिटन टेस्ट और इंटरव्यू दोनों होने वाले हैं। बाकी असिस्टेंट मैनेजर और मैनेजर की पोस्ट के लिए सिर्फ इंटरव्यू लिया जाएगा, लेकिन अगर नंबर ऑफ एप्लीकेशंस उनके पास ज़्यादा आ जाती हैं तो रिटन टेस्ट भी जो है वो कंडक्ट किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि कितनी नंबर ऑफ एप्लीकेशंस उनके पास पहुंचती हैं। इसके अलावा जो मीडियम रहेगा रिटन टेस्ट का वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही रहेगा। आवेदन करने की जो स्टार्टिंग डेट है वो एक जनवरी दो हज़ार बाईस है और लास्ट डेट जो है वो पंद्रह एक दो हज़ार बाईस है। इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है, पंद्रह दिन का समय आपके पास रहेगा। सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे करनी है मात्र, और ये जो है आपको ऑनलाइन मोड से पे करनी है। बाकी जो लोग एससी हैं, एसटी हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, उनको किसी भी तरह की फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, वो बिना फीस के अप्लाई कर सकते हैं। हार्ड कॉपी कोई भी भेजने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन प्रिंट आउट लेके रख लीजिएगा, बाद में आपके जो है वो काम आएगा, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा या इंटरव्यू होगा तो तब आपके काम आ सकता है। तो ये सारी जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल notification में। रीड करना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके हमारी वेबसाइट पर सारी जानकारी रीड करिए और उसके बाद इंपॉर्टेंट लिंक्स पे क्लिक करके आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन ओपन हो चुके हैं। तो यही था दोस्तों इस, इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।